आतं की कनेक्शन और हत्यारों की तसकरी के तार शहर और जिले से जुड़े होने से कोई इंकार नहीं कर सकाए पहले भी ATS इस मामले में कारवाई की थी तब से शहर समवेदन शील माने जाने लगा था शनिवार देर शाम शहर में आतं की कनेक्शन के इंपूट के चलते बोपाल ATS की टीम में जवार नगर सी कालोनी और बजरंग नगर में छापे मारी की जिसे शेत्र में संसनी फैल गई खबर है कि दबिश की खबर मिलते ही आरोपी फरार हो गया पुलिस इस मामले में अधिकारिक तौर पर कोई जानकरी देने को तयार नहीं प्रत्यक्स दश्यों के अनुसार शाम करीब साड़े साथ से आठ बजे के बीच पुलिस का एक दस्ता दो तीन गारियों में सवार होकर जवार नगर में संध्या हायर सेकेंडर स्कूल वाली रोड पर पहुंचा पुलिस का यह दल भोपाल ATS का था पुलिस के इस दल में दो दर्दन से अधिक पुलिस कर्मी शामिल थे जिन में थाना प्रभारी किशोर पाटनवाल तथा दीपक मंडलोई भी शरीक थे पुलिस सुत्रों से मिली जानकारी के अनुसार बोपाल ATS किसी अकरम और वसीम शाह नामक आरोपी की तलाश में यहां पहुची थी ATS ने अकरम के घर पर दबीच दी लेकिन वह ATS के हाथ नहीं लग सका आरोपी अकरम का पिता बजरंग नगर में टैलरिंग की दुकान चलाता है यह जानकारी मिलने पर पुलिस का एक दल बजरंग नगर भी पहुचा सुतरों के मताबिक अकरम शाह की तलाश किसी आतन की कनेक्शन और अवेध हत्यारों की तसकरी के इंपूट के चलते की जा रही है यह जानकारी भी सामने आ रही है कि अकरम कुछ समय पहले कोटा में था और कोटा में हुई किसी गोली बारी में शामिल था वह बाबू शूटर का खास आदमी माना जाता है वह जितेंदर हिंगर की हत्या के लिए आय शूटरों में भी शरीक रहा था उसकी तलाश में कोटा पुलिस भी रत्लाम आ चुकी है यहाँ ATS की टीम ने शारुक नामक यूवक से भी तलाशी ली ATS को अकरम को पकरते समय किसी मुद्वेड की शंका थी इसे देखते हुए टीम और पुलिस आधुनिक हतियारों और जेकेट से लेस दबिश में ATS टीम ने घर की तलाशी ली और CCTV कैमरे भी देखे दबिश के बाद दल लोट गया इस मामले में पुलिस अधिकारी कुछ भी कहने से बच्टे रहे नो अगस्त को आधिवासी दिवस मनाया जाता है इस दिन आधिवासी समाज अपनी परमपरागत परिधानों के साथ तीर कमान लिए आधिवासीयों के वादी अंतरों की गूंच के साथ जुलूस निकालते हैं इस बार कुरोना के कारण आधिवासी समाज ने जुलूस नहीं निकाला और पर्यावरन जागरुकता का संदेश दिया डोसी गाओं में पोधार उपन किया गया इस मौके पर मास्क का वित्रण कर कुरोहा से बचने सोशल डिस्टेंसिंग के सलाह दी गई इस अफसार पर आधिवासी संगधन के पदादिकारी उपस्तित थे अज वीच में सारे आधिवासी जंग मिलके और गाओं के लोग मिलके हम यह प्रोग्राम करते हैं और इस बीच में वीट को देखते हैं हमने इस बार प्रोग्राम को भेवस्तित नहीं किया ते वह खोदा और पन किया वह मार्पिट के मामले भी होते हैं जो थाने, कॉर्ट और अस्पतालों तक पहुंचते हैं शनिवार की शाम एक अजीब मामला सामने आया जो एन टाइम्स के कैमरे में कैथ हो गया मामला पावराउस रोड सित विशाल शॉपिंग माल के बाहर अपना दूपई या वाहन पल्टाते समय एक यूवक को गाड़ी थोड़ी सी क्यार गई लड़के ने वहीं लड़की की सरयाम पिटाई कर दी विवाज बरते देख नागरिक तो तमाशाबीन की तरह खड़े रहे लेकिन किसी ने कुछ कहना या आपती लेने की हिम्मत तक नहीं की बाद में ट्रैफिक पुलिस मौके पर पहुँची और बीच बचावकर चीता को खबर दे कुछ देर बाद चीता जवान मौके पर पहुँचे और यूवक को पकड़ कर थाने ले गए यूवती ने बताया आपको सड़के ने मारा या कैसे मारा इस नापको बारी शुरू होते हिला परवाहिया सामने आने लगी है इस हिला परवाहिय ने फिर एक पशुकी जान ले लिये रहिवार की सुबा मुमिनपुरा शेतर में बिज़्दी के पॉल से करंट लगने से एक भैस पॉल पर ही चिपक गई भैस को बचाने के लिए हाली ने जब प्रयास किये तो हाली को भी करंट लग गया करंट लगने से भैस की मौत हो गई है वहीं हाली भी खायल हो गया मामले की जानकारी देते हुए शेतरिय नागरी को ने बताया लगने से दूर करने के बाद लगने से दूर कर आमने इसको फिर यह बेस फस पास्ट गई हमने फोन लगाया हो पर पाउर हूस में भी तो आपए से भी आद्मियों नो एक गंटा होना आगया मगर कोई ना तो आया ना आमने पुला ओ लाइन बन कर दो इत्ताम भैस को निक अब अगर वह तो भी तो बेस बच्चा थी उसका च्छोटा वच्चा आठ दिन का भी दो किसकी लापर है एक पीब लो टो तिन दिन पहले भी चेंज करके वजए से इस बज़े से क्या है करण्ट लगनी की वज़े से मरी है करण्ट निकल रहे थी तो अचानक बेस फस तो वह करेंड में इतना पावर्ट है कि इसमें चिपकी गई हो बिल्कुल सूजी नहीं पड़ी इसको दो पांच मिनिटों पुड़ा फिनीश हो गई हो और इस कारेंड में इनका जो काम करना अला है जो मदन नाम है इनका उसको भी आया वो छुड़ाया उसको भी करेंड पावराउस रोड पर फोरले निर्मार के बाद बिजली कमपनी ने लाइन शिफ्टिंग का काम शुरू कर दिया नगर निगम ने इस शेतर में विद्यूत पोल लगाए हैं ये पोल 13 मीटर उचाई के 18 पोल और 11 मीटर उचाई के 6 पोल लगाए गये हैं पोल लगाने का काम जारी है इस दोरान विद्यूत कमपनी शैडियूल के तहट विद्यूत परदाय भी बंद करता है शनिवार को शेतर में शाम करीब पोने 5 बजे तक विद्यूत आपरती बंद होने से जहां नागरिक परिशान रहे वहीं जिला अस्पताल में मरीज और डॉक्टर परिशान रहे सौमवार को IDPS के तहट विद्यूत कमपनी पोल लगाने और तार खीशने का काम करेगी इस दोरान कमपनी डॉंगरे नगर और आसपास के इलाकों की विद्यूत आपरती सुबर 10 बजे से दो पर 2 बजे तक के लिए बंद करेगी दो दिन पहले भी कमपनी ने इस शेतर के करीब साथ गंटे बद्धी गोल करी थी अब तक रूठे मानसून ने भादाव मास में बरसकर मौसम का मिजास ही बदल दिया रहीवार तड़के सुबह से शुरू ही रिमजिम बारिश से पानी की चिंता में डूबे नागरिकों और किसानों के चेहरे खिल उठे पूरा सावन प्यासा ही गुजरा बारिश नहीं होने पर पोखर ताला भी सूखने लगे थे अब उमिद जताई जा रही है कि भादावा मास में यदि बारिश लगातार हुई तो पानी की पूर्ती हो जाएगी मौसम विभाग ने बारिश का यह सिलसिला जारी रहने का अनुमान लगाया है